Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस आज की जो वीडियो होने वाली है वो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पे है। तो गाइस जैसा कि आपको पता है कि विंटर सीजन आ चुका है, तो गाइस विंटर सीजन के अंदर आपके dog को सबसे एक कॉमन एक इलनेस रहती है कि उसको common cold होने की जो पॉसिबिलिटीज होती है बहुत ज़्यादा होती है। तो गाइस बेसिकली सबसे पहले तो आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि वो ऐस, कौन से ऐसे सिम्टम हैं जो एक common cold के अंदर शो होते हैं जब आपका dog common cold से सफ़र कर रहा होता है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि वो क्या ऐसे रीज़न है जिनकी वजह से आपका जो dog है common cold से सफ़र कर रहा है। और बेसिकली गाइस वीडियो का जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है home remedies. आज हम आपको कुछ home remedies बताने वाले हैं। तो गाइस अगर आप होम, उन home remedies को अप्लाई करते हो तो गाइस आपके dog को कोल्ड नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट नहीं कहूंगा, लेकिन कुछ उनको राहत जरूर मिलेगी। तो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप अपने dog से बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हो और आप अपने dog के लिए या अदर जो स्ट्रीट dog के लिए एक सेवा भावना रखते हो, उनके लिए बहुत सारी लव वाली फीलिंग रखते हो, तो गाइस हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करना, लाइक करना, शेयर करना और अगर चैनल पसंद आए तो आप कमेंट जरूर करना। तो गाइस चलिए हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो गाइस common cold यानी आपके dog को जुकाम हो जाना। तो सबसे पहले तो गाइस जुकाम के अंदर जो आपके dog को सिम्टम देखने को मिलेंगे, जैसे एज ए ह्यूमन बींग्स के अंदर भी होता है कि नाक बहना, नाक कई बार बहने लग जाती है, यानी जो नाक वाला जो रीजन है बहुत ही ज़्यादा आपको गीला गीला नजर आएगा। आपके dog को Fever हो सकता है, इसमें टेम्परेचर हाई आपको नजर आएगा, यानी आप ईयर्स को टच करके देखोगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर हाई नजर आएगा। साथ में ही गाइस आपको अपने dog के अंदर खांसी देखने को मिलेगी। वो जो खांसी होती है एक्यूट भी हो सकती है और क्रॉनिक भी हो सकती है। अगर एक्यूट है तो घबराने वाली बात नहीं है, अगर क्रॉनिक है तो इमीडिएटली vet से कंसल्ट करके आप मेडिसिन का यूज़ कीजिए और अपने dog को बचा लीजिए। और गाइस common cold के अंदर आपके dog को जैसा कि मैंने बताया Fever, तो गाइस Fever के साथ साथ Fever होने की वजह से आपका dog जो होता है बहुत ही ज़्यादा लेजी हो जाता है, यानी वो एज ए नॉर्मल अगर उसकी जो एपेटाइट थी, यानी जो उसको नॉर्मल एक भूख लग रही थी वो भी नहीं होगी। आपका जो dog है बहुत ही ज़्यादा एक स्ट्रेस कंडीशन में नजर आएगा, यानी वो कोने में जाके बैठेगा, किसी ऐसी जगह पे बैठेगा कि आप उसको डिस्टर्ब ना करो, और आप आपके लिए भी बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाएगा अगर आप उसको बहुत ही ज़्यादा टच वगैरह करोगे तो। तो गाइस उस सिचुएशन के अंदर आपको समझ लेना है कि आपका जो dog है common cold यानी जुकाम से सफ़र कर रहा है। अब गाइस common cold से सफ़र कर रहा है, बट गाइस आपको उसके अंदर क्या-क्या करना चाहिए और क्या-क्या ऐसे रीज़न है, तो सबसे पहले बात करेंगे हम रीज़न की। तो गाइस कारण क्या होता है, जैसे कि एनवायरमेंटल चेंज हो रहा है, सबसे पहला रीज़न तो यही है।
एनवायरमेंटल चेंज होने की वजह से आपके dog को जुकाम होता है और साथ में अगर उसे किसी भी तरह की एलर्जी है, एलर्जी बहुत वजह से हो सकती है, कुछ बैक्टीरियल भी हो सकती है या कुछ ऐसे जो एंटीजन्स होते हैं जो आपके dog की बॉडी के ऊपर बैठ जाते हैं, यानी बेसिकली जिनको हम फॉरेन मटेरियल या फॉरेन ऑब्जेक्ट्स भी बोल सकते हैं, जैसे जो मक्खियाँ वगैरह होती हैं, कुछ फ्लाइज होती हैं अलग अलग टाइप्स की, कुछ टिक्स होते हैं या जिससे हम बेसिकली पिस्सू भी बोल देते हैं, तो वो भी एलर्जी क्रिएट कर देते हैं। साथ में गाइज आपके dog को डस्ट से एलर्जी हो सकती है, किसी तरह का आपके dog के अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है, वायरल इन्फेक्शन हुआ है, तब भी जुकाम हो सकता है। और साथ में ही अगर आपका dog ठंडा पानी पी ले, dog की हैबिट होती है कि अगर पानी दिखा तो उसके अंदर कई बार बैठ जाते हैं, बिकॉज उनको नहीं पता होता कि मेरे लिए क्या ठीक है क्या गलत है। लेकिन जैसे आपके घर में अगर पानी कहीं खिंडा हुआ है तो वो उसके ऊपर जाके बैठ जाते हैं। तो बस ये भी कुछ रीज़न हो सकते हैं जिनकी वजह से आपका जो dog है कोल्ड से सफ़र कर रहा होता है। अब गाइज हम बात करते हैं मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट यानी home remedies. सबसे पहले तो गाइज मैं आपको home remedies बताने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपको एक प्रोडक्ट बताऊंगा, जैसे आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है, इसका नाम है गाइज हनीटस। अब गाइज ये जो हनीटस है बेसिकली इसके अंदर हनी है, बिकॉज नाम से ही पता चल रहा है कि इसके अंदर हनी है। हनी गाइज बहुत ही एक अच्छा एक प्रूफ हुआ है आपके dog के लिए अगर आप उसे एज ए सप्लीमेंट दे रहे हो विंटर सीजन के दौरान। बिकॉज गाइस हनी क्या करता है, आपके dog की सबसे जो इंपॉर्टेंट जो चीज़ है, खांसी नहीं होने देगा आपके dog में, आपके dog की बॉडी की इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करेगा, तो हनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो गाइस जैसे ही सर्दियां स्टार्ट होती हैं आप अपने dog को हनी देना स्टार्ट कर दो, दो चम्मच उसको सुबह दो, दो चम्मच आपको शाम को देना है। तो गाइस फर्स्ट रेमेडी तो ये थी। सेकंड रेमेडी गाइस काफी यूट्यूबर्स ने भी आपको बताई होगी, जो गाइस पर्सनली मैंने भी उसका यूज किया है, तो गाइस मैं वही आपको शेयर कर रहा हूं बिकॉज मुझे उसका अच्छा रिजल्ट मिला है। देखिए गाइस मैं जो है ना home remedies पे इतना बिलीव नहीं करता, बिकॉज गाइस हम जो मेडिसिन वगैरह देते हैं वो कुछ होम्योपैथिक्स भी होती हैं और कुछ मेडिसिन हम जो इंजेक्शन के तौर पर देखते हैं एलोपैथिक्स भी होती हैं। लेकिन गाइज वो नुस्खा मुझे अच्छा लगा इसलिए गाइज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। तो गाइज आपको क्या करना है, आपको 15 ग्राम जीरा लेना है। जीरा गाइज जैसे स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा। साथ में गाइज आप 25 ग्राम अजवाइन जो आती है जैसे स्क्रीन पे नजर आ रही है, आप इसका यूज कीजिए। और उसके साथ ही आपको 25 ग्राम मेथी का यूज करना है। फिर आपको क्या करना है, जो यानी हम बोलते हैं ना कुंडी सोटा एक होता है जैसे स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, उसके अंदर आपको इसको बिल्कुल कूट लेना है। कूट के गाइस एक पाउडर फॉर्म बन जाएगी। फिर आपको क्या करना है, आपको एक लीटर पानी लेना है और इस पाउडर फॉर्म को आपको उसके अंदर मिला देना है ताकि एक अच्छा एक सस्पेंशन बन जाए। फिर आप गाइस उसको कम से कम पाँच मिनट तक रखिए। जैसे गाइस वो पानी ठंडा होगा, यानी आपने गर्म पानी रखा है, फिर उस पानी को आप ठंडा कीजिए। जैसे वो ठंडा हो जाएगा फिर आपको एक जो छलनी होती है बेसिकली या आप चुन्नी वगैरह का भी यूज़ कर सकते हो, जो मदर की कोई साफ़ चुन्नी हो आप उसे ले सकते हो, उससे आप उसको छान सकते हो। तो गाइस छान के गाइस आपको ये देखना है कि जो सॉलिड जो मटेरियल होता है वो ऊपर आ जाए और जो लिक्विड जो मटेरियल है वो नीचे आ जाए। तो गाइस आपने एक, हम बोलते हैं ना बेसिकली एक काढ़ा तैयार कर देना, तो वो एक काढ़ा तैयार हो गया है। तो गाइस उस काढ़े को आपको कैसे पिलाना है, वही दो स्पून आपको मॉर्निंग में देना है, दो स्पून आपको इवनिंग में देना है। अगर आप ये रेमेडीज़ का यूज़ कर रहे हो तो गाइज मैं गारंटी तो नहीं लूंगा इस चीज़ की, लेकिन आपको ये ज़रूर गाइड करूंगा, बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपके dog के लिए। आपके dog कभी भी उसको कोल्ड नहीं होगा एज ए विंटर सीजन के दौरान। तो गाइज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था आपको बताना, बिकॉज गाइज मैंने खुद ने अपने dog के साथ अप्लाई किया है। वैसे मैं बिलीव नहीं करता हूँ home remedies के अंदर, बट मैंने किया, मुझे अच्छा रिजल्ट मिला, इसलिए गाइज मैं आपके साथ ये शेयर कर रहा हूँ। और गाइज एज ए vet होते हुए तो गाइज मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी ये, इसलिए मैंने आपके साथ शेयर की। तो गाइज आपकी ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाली है। और गाइज एडिशनली मैं आपको एक जो हम बोलते हैं ना स्टार पॉइंट, जब भी हम स्टडी वगैरह करते हैं तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है स्टार पॉइंट करके, यानी आपको ये नोट कर लेना है आपके घर में हिमपायरिन नाम की सिरप ज़रूर होनी चाहिए। अगर आपका dog Fever से सफ़र कर रहा है, यानी वो सुस्त है या और कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ रही है कि वो नॉर्मल खाना पीना नहीं कर रहा, बिकॉज Fever के अंदर ऐसा होता है, नॉर्मल कोल्ड के अंदर ऐसा होता है, आपका dog खाना पीना बंद कर जाएगा। तो गाइस आप वो हिमपायरिन दे सकते हो। हिमपायरिन के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा वीडियोस हमने बनाई हुई है, आप उसको वॉच कर सकते हो, बहुत ही अच्छा अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो गाइस सबसे पहले तो मैं यही भी आपसे बोलना चाहूँगा, एज ए हम बोलते हैं ना लाइक की रिक्वेस्ट करते हैं, तो गाइस सबसे पहले ये कहूँगा आप प्लीज़ जो आप व्हीकल वगैरह ड्राइव कर रहे हो, भले ही आपके पास कोई गाड़ी हो, भले ही आपके पास कोई बाइक हो, तो गाइस प्लीज़ ध्यान से आप उसे चलाएं और स्लो चलाएं, बिकॉज गाइस विंटर सीजन आ गया है, थोड़ी अब धुंध पड़ने लग जाएगी। तो गाइस ये जो dogs होते हैं, जो स्ट्रीट dog होते हैं बेचारे सड़कों पे कहीं बैठे रहते हैं, तो वो गाइस हमारी भी कहीं गलती नहीं होती, बिकॉज फॉग है तो हमें दिख नहीं पाता। बट गाइस मैं आपसे हाथ जोड़ के ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप प्लीज़ सेफली ड्राइव कीजिए, आप खुद के लिए भी सेफ रहिए और आप पेट्स के लिए भी सेफ रहिए, या जो स्ट्रीट जो एनिमल है या जो लार्ज भी एनिमल है उनके लिए आप सेफ ज़रूर रहिए। तो guys thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. और गाइस हमारे चैनल को आप इसी तरह प्यार देते रहिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।